नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Sangeeta's Corner में। आज मैं झारखंड का बहुत ही फेमस और बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी लेके आई फ्रेंड, जिसे गोजा बोला जाता है। बहुत ही कम चीज़ों में कम समय में बनता है, लेकिन बहुत ही टेस्टी होता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आने पर लाइक शेयर कमेंट करना प्लीज़ नहीं भूलिएगा।
गोजा बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़े बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी, तो एक बड़ा बर्तन हमने ले लिया है। और गोजा जो होता है वो जनरली मैदे से बनता है, लेकिन आज हम बना रहे हैं इसे आटा से, इसलिए हम आटा को छान के लेंगे, क्योंकि हमें बिल्कुल फाइन वाला आटा चाहिए ताकि गोजा का जो टेक्सचर है वो अच्छा आ सके। तो मैं यहाँ पे 2 कप गेहूँ का आटा ले लूँगी। आप अपने घर की किसी भी कटोरी का यूज कर सकते हैं यदि मेजरिंग कप ना हो तो। तो 2 कप हमने आटा ले लिया है। आटा को हम छानेंगे, उसमें से थोड़ा सा चोकर अलग होगा, इसलिए नाप हमारा बराबर हो, इसलिए थोड़ा सा आटा और लेंगे हम। तो यहाँ एक चौथाई जैसा, एक चौथाई कप जैसा आटा मैं और ले रही हूँ, क्योंकि इतना जो है वो चोकर निकल जाएगा। तो पूरे 2 कप हमें आटा मिल जाए, क्योंकि 2 कप के हिसाब से ही हम बाकी चीज़ों का मेजरमेंट करेंगे। तो इन सब मिठाइयों में थोड़ा मेजरमेंट का ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो मैंने थोड़ा सा आटा और ले लिया है, अब इसे हम छान लेते हैं। तो यहाँ देखिए एक चौथाई कप जैसा चोकर निकल गया है, तो इसको अलग कर देते हैं। और यहाँ पे हमें पूरे 2 कप आटा मिल गया है, बिल्कुल बारीक वाला। अब जो हलवाई लोग बनाते हैं गोजा, उसको खस्ता बनाने के लिए, क्रिस्पी बनाने के लिए उसमें अमोनिया का यूज किया जाता है, थोड़ा सा केमिकल का यूज किया जाता है। लेकिन आज हम घर में बनाएंगे और सुपर क्रिस्पी गोजा बनकर तैयार होगा। उसके लिए हम लोग यूज करेंगे इसमें बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं फ्रेंड्स, मीठा सोडा नहीं, बल्कि बेकिंग पाउडर का यूज करेंगे। ये जो हम लोग केक बेक करने के लिए आ, यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ 2 कप गेहूं के आटे के लिए आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, बस इससे ज़्यादा हमें नहीं डालना है इसमें। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम बिल्कुल 2 पिंच जैसा नमक। इससे क्या होता है ना, इसका टेस्ट काफ़ी बैलेंस हो जाता है, बिल्कुल ज़रा सा आप देख सकते हैं। तो जिस कप से हमने लिया था गेहूं का आटा, आप जिस भी कटोरी या कप से मेजर करें आटे को, उसी कप या कटोरी से मेजर करना है बाकी चीज़ों को। तो यहाँ पे एक चौथाई कप आप देख सकते हैं, लगभग 2 से 3 बड़े चम्मच हैं घी, ये डाल देंगे। और इसी पानी भी हमें लेना है एक चौथाई कप, जितना हमने घी लिया था सेम उसी क्वांटिटी में पानी भी डालेंगे, साथ में ही डाल देंगे। सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स कर लेंगे। तो पहले चम्मच से सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। ये जो मिठाई होती है फ्रेंड्स, ये उड़ीसा की फेमस मिठाई है, उड़ीसा से झारखंड आई हुई है और बहुत फेमस है। वहाँ के हर त्यौहार में, हर मेले में और या फिर हर रेस्टोरेंट, आपको हर होटल में इस ये गोजा मिलेगा। और बहुत ही टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी दिनों तक आप इसको रख सकते हैं, इसका टेस्ट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, बल्कि जैसे जैसे ये पुराना होते जाता है वैसे वैसे ये और टेस्टी होता जाता है। तो सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, अब थोड़ा हाथ से हम इसको मिला लेंगे। इसका एक डो बनाना है हमें, जैसे रोटी या चपाती के लिए हम बनाते हैं डो, लेकिन उससे थोड़ा सा सॉफ्ट बनाएंगे।
तो ये देखिए सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं, लेकिन इसका डो नहीं बन पाया है, इसलिए हम यहाँ पे थोड़े से पानी का और यूज़ करेंगे। तो लगभग दो बड़े चम्मच पानी हम और डाल दे रहे हैं। और इसका आटा हमें गूंद के नहीं लगाना है फ्रेंड, जस्ट एक जगह इसे हमें बाइंड करना है, यानी कि आटे को इकट्ठा करना है। ये देखिए फ्रेंड, सारे आटा को हमने इकट्ठा कर लिया है। अब इसे हम कम से कम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। उससे क्या होगा ना, ये आटा सेट हो जाएगा। हमने जो इसमें बेकिंग पाउडर डाला है, नमक डाला, घी डाला, ये सारी चीज़ें एक्टिवेट हो जाएँगी और आटा और सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसे ढक के हम कम से कम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम लोग इसके लिए चाशनी बना लेते हैं ताकि हमारा समय बच सके। चाशनी बनाने के लिए गहराई वाली कढ़ाई ले लेंगे, क्योंकि जब हम लोग गोजा इसमें डिप करेंगे तो वो पूरी तरह से डूबनी चाहिए। यहाँ पे मैं ले रही हूँ डेढ़ कप चीनी, दो कप आटा के लिए डेढ़ कप चीनी बिल्कुल पर्याप्त है। ये देखिए आधा कप और और ठीक इसकी आधी क्वांटिटी में लेंगे पानी, तीन चौथाई कप पानी जाएगा इसमें। बस अब गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसे हम पकने देंगे जब तक कि एक छोटी तार वाली चाशनी ना बन जाए, यानी चिपचिपी वाली, जैसे गुलाब जामुन के लिए चाशनी बनाते हैं ना, ठीक वैसे ही। तो इसे चलाते रहेंगे बीच बीच में, चीनी को पूरा घुलने देते हैं और चाशनी कैसी रहेगी ये मैं बताती हूँ थोड़ी देर में। चाशनी, चीनी घुलने लग गई है, चाशनी हमारी उबलना चालू हो गई है। यहाँ देखिए चाशनी में उबाल आ गया है और चाशनी में उबाल आने के बाद इसे ज़्यादा नहीं, बस तीन से चार मिनट पकाएँगे लो फ्लेम पे और ये हमारी चाशनी बन जाएगी। मैं दिखाती हूँ कि कैसी तार चाहिए अभी। इस तरह की हमें चाशनी चाहिए। जब हम छुएंगे तो देखिए एक पतली सी तार आ रही है, इस तरह से हल्की सी तार शुरू हो रही है। यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। ये चाशनी हमारी रेडी है। बस यहाँ पे हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब इसके फ्लेवर के लिए, अच्छे से फ्लेवर के लिए इसमें आप इलायची का पाउडर डाल सकते हैं। हमारे यहाँ पे केवड़ा वाटर ले रही हूँ, ये देखिए, इससे अच्छा टेस्ट आता है बिल्कुल मिठाइयों वाला। तो सबसे लास्ट में केवड़ा वाटर डालें गैस का फ्लेम बंद करने के बाद, और ये हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है। इसको ढक के रख देंगे ताकि ज़्यादा ठंडा ना हो सके। हमें गोजा बनाने के बाद गर्मा गर्म चाशनी चाहिए डिप करने के लिए। तो इसे हम साइड रखते हैं और अब चलते हैं गोजा की तरफ। हमारा आटा भी बिल्कुल रेस्ट कर लिया है, एकदम और सॉफ्ट हो गया है, ये देखिए। तो इसे हमें ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं है, इसको ले आएंगे हम बोर्ड पे।
इसको हमें एक जगह इकट्ठा करना है, इसे थोड़ा सा बेल लेना है। बेसिकली जो गोजा होता है ना, ये जो मिठाई होती है इसमें बहुत सारे लेयर्स होते हैं, लेयर्ड वाली मिठाई होती है। तो लेयर बनाने के लिए हम इसको कट करेंगे और फिर से इसके लेयर बनाएंगे। वैसे इसकी लेयर बनाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसमें कितने अच्छे क्रैक्स आए हैं और बिना लेयर का मतलब बिना कट किए आप इसको बेलेंगे तो भी इसमें बहुत अच्छे से लेयर आ जाएंगे। लेकिन मैं फिर भी दो तीन बार इसको कट करके बेल ले रही हूँ ताकि और अच्छे से इसमें लेयर आ जाए। तो इस तरह करके हम लोग बेलते जाएँगे, कट करते जाएँगे और फिर से उसको बेल लेंगे। ऐसा आप दो से तीन बार कर सकते हैं, चार से पाँच बार भी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा लेयर चाहिए तो। और ये जो मिठाई है फ्रेंड्स, ये झारखंड की बहुत ही फेमस है। वहाँ के हर मेला में, हर त्यौहार में ज़रूर बनता है और ज़रूर मिलता है मार्केट में, चाहे वो होटल हो या फिर कोई भी मेला हो। तो बहुत ही टेस्टी मिठाई होती है और सबसे अच्छी बात इसकी होती है कि बहुत ही कम चीज़ों से, कम मेहनत में बहुत ही जल्दी तैयार होती है और आप इसे 15 से 20 दिन तक भी आराम से रख के खा सकते हैं। ना ही इसका कोई टेस्ट में चेंज होता है और ना ही देखने में कोई भी चेंजिंग होता है। तो इस रेसिपी को आप इस दिवाली में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरह हमने बेल लिया है और इसको कितना मोटा रखा है ये मैं बाद में दिखाती हूँ। तो इसके जो बिना शेप वाले पार्ट है ना उसको हटा देंगे और ये रेक्टेंगल शेप का होता है। वैसे तो आप अपना मनचाहा शेप इसे दे सकते हैं, लेकिन जो मिलता है मार्केट में वो होता है इस तरह से स्क्वायर या फिर लंबे लंबे रेक्टेंगल शेप में। तो इसको फटाफट हम लोग काट लेते हैं उसी शेप में। और इस जो मार्केट में मिलता है फ्रेंड्स थोड़ा और मोटा मोटा बनता है, क्योंकि हम घर में बना रहे हैं तो थोड़ा सा मैं पतला बना रही हूँ, क्योंकि जो मोटा वाला गोजा होता है ना कभी कभी क्या होता है एकदम बीच में उसका जो चाशनी होता है वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाता, वहाँ तक नहीं पहुँच पाता। यदि हम थोड़ा सा पतला रखेंगे तो चाशनी हर जगह इक्वली एब्जॉर्ब होगा, इसलिए मैं थोड़ा सा पतला कर रही हूँ जो मार्केट में मिलता है उसके कंपैरिजन में। आप चाहें तो थोड़ी इससे डबल मोटी मतलब डबल ये साइज़ में बना सकते हैं। ये तो ये देखिए हमने जो कट किया है इस तरह के साइज़ का, और इसमें लेयर्स आप देख सकते हैं, क्रैक्स कितना बढ़िया, और ये जो फ्राई होंगे तो और ज़्यादा खुल के आएँगे। तो इन सबको प्लेट में निकाल लेते हैं और फटाफट इसे फ्राई कर लेते हैं। तो इस रेसिपी के लिए सिर्फ हमें आटा, चीनी और तेल, बस यही तीन चीज़ों की ज़रूरत है, और थोड़ी सी घी। आ, जो तेल हमें फ्राई करने के लिए बहुत ही कम गर्म तेल चाहिए। जैसे ही हम लोग उसमें आटा डालेंगे तो हल्का सा बबल्स आना चाहिए और वो तैर के 20-30 सेकंड के बाद ऊपर आना चाहिए। इतना ठंडा तेल हमें चाहिए, गर्म तो बिल्कुल ही नहीं चाहिए। और ये इतना ठंडा है कि हाथों में लग भी जा रहा है तो भी ये आ, मतलब गर्म नहीं हो रहा है बहुत ज़्यादा से, तो इतना ग, कम गर्म तेल हमें चाहिए। अब इसे हम फ्राई होने देते हैं। लगभग दो से तीन मिनट के बाद ये अपने आप तैर के ऊपर आता है, फ्राई होके ऊपर आता है। तब इसे हम लोग हल्के हाथों से फ्लिप करेंगे क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट होता है इस स्टेज पे। तो आप चम्मच ले लें या फिर जेंटली इसको पलट लेंगे और उलट पुलट करके इसे हमें आठ से दस मिनट तक फ्राई करना होता है। लो टू मीडियम फ्लेम पे, लो से थोड़ा सा फ्लेम को ऊपर रखेंगे, मीडियम पे बिल्कुल नहीं रखेंगे। और जब इस तरह के स्टेज में आ जाना, लगभग आठ मिनट फ्राई करने के बाद जब उसमें इस तरह का अच्छा सा कलर आने लग जाए, उस स्टेज पे हम लोग क्या करेंगे, लास्ट का जो एक से डेढ़ मिनट होता है ना, उसमें हम लोग फ्लेम को हाई कर देंगे। ऐसा इसलिए करेंगे क्योंकि हम लो फ्लेम पे इसको पकाते आए हैं, उससे क्या होता है ये काफ़ी ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेता है और लास्ट का जब हम एक मिनट हाई फ्लेम पे इसको फ्राई कर लेते हैं तो सारा तेल रिलीज कर जाता है। इससे क्या होता है, ये गोजा खाने में बहुत ज़्यादा ऑयली हमें नहीं लगता है और ऑयल भी इससे निकल जाता है। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे फ्राई करते हैं, निकालते हैं और गर्मा गर्म चाशनी में डाल लेते हैं। चाशनी को हमने यहाँ पे ढक के रखा था और अभी गुनगुना गर्म है, बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं होना चाहिए और ठंडा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, गुनगुना होना चाहिए। और जितना अच्छा चाशनी गर्म होगा ना, उतना ही ज़्यादा ये चाशनी एब्जॉर्ब करेगा। तो हमारा goja भी गर्म है और चाशनी भी गर्म है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से चाशनी ये एब्जॉर्ब करने लग गया, आपको बुलबुले दिख रहे होंगे। बस यही असली साइन है कि goja हमारा परफेक्ट बना है, ये परफेक्ट तरीके से चाशनी को एब्जॉर्ब कर रहा है अपने अंदर। तो इसको हम लोग इसमें दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद इसको हम लोग चाशनी से निकालेंगे ताकि इसको जितना भी एब्जॉर्ब करना हो, चाशनी पीना हो, वो पी ले। उसके बाद हम लोग फटाफट निकाल के एक प्लेट में रख देंगे। हमें जाली वगैरह में निकालने की ज़रूरत नहीं है, चाशनी सहित इसमें निकाल देंगे ताकि जो भी इसके ऊपर नीचे चाशनी हो वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। तो ये हमारे दूसरे राउंड के भी सारे goja बनके तैयार है फ्रेंड्स। और सिर्फ दो कप गेहूँ के आटे से ये देख सकते हैं कि एक के जी लगभग हमारा ये मिठाई बनके तैयार है, बहुत ही कम समय में, कम मेहनत में। और तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए अंदर तक जूसी, अंदर तक क्रंची, बहुत ही टेस्टी वाली मिठाई बनके तैयार है फ्रेंड्स। तो बहुत ही कम समय बचा है दिवाली में और आपके पास समय कम है तो इस मिठाई को ज़रूर बनाएं, क्योंकि बहुत ही कम चीज़ों से कम मेहनत में फटाफट बनने वाली ये मिठाई है। और आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जो चाशनी बच जाएगी, ये देखिए आधा कप लगभग चाशनी बच गई है, तो इसको वेस्ट ना करें, इसको आप किसी और भी मिठाई में यूज कर सकते हैं और नहीं तो आप इसका पुआ या फिर चीला बना सकते हैं, तो इसे फेंके नहीं। हमारे झारखंड फेमस मिठाई पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thank you for watching my.